नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल Know Your Stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं adani enterprises के बारे में, क्योंकि adani enterprises ने अपने सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट को अभी-अभी प्रेजेंट किया है और आप देख सकते हैं कि 3 नवंबर 2022 यहाँ पे प्रेजेंट हो रहा है और आज के दिन ही इस कंपनी ने अपने रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। तो चलिए देखते हैं इस कंपनी को इस बार कितना प्रॉफिट और कितना लॉस देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे जो डेटा प्रेजेंट हो रहे हैं ये इस कंपनी के कंसोलिडेटेड डेटा है और ये जो फिगर आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन करोड़ में प्रेजेंट हो रहे हैं, तो आप इसे इन करोड़ में ही कंसीडर करेंगे। फ्रेंड, इस कंपनी ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से, वो अड़तीस हज़ार चार सौ इकतालीस करोड़ छियालीस लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो इकतालीस हज़ार छियासठ करोड़ तैंतालीस लाख का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो तेरह हज़ार पाँच सौ संतानवे करोड़ दस लाख। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपैरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको इसमें गिरावट दर्ज होते हुए दिखेगी, लेकिन वहीं पे अगर आप कंपैरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो आपको इसमें बहुत बड़ी उछाल देखने को मिलेगा और कंपनी का जो प्रॉफिट है, it means इनका जो टोटल इनकम है वो रॉकेट की तरफ मूव करते हुए आपको दिखेगी। इसके अलावा अगर आप एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो इस कंपनी ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो सैंतीस हज़ार सात सौ इकहत्तर करोड़ पच्चीस लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका टोटल एक्सपेंस था चालीस हज़ार चार सौ तैंतीस करोड़ छियानवे लाख का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल एक्सपेंस था वो बहुत कम था और तेरह हज़ार चार सौ आठ करोड़ तिरपन लाख का ये कंपनी टोटल एक्सपेंस पोस्ट करती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनका जो एक्सपेंस है वो डिक्रीज किया है, जबकि अगर आप कंपेरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो इनका एक्सपेंस इंक्रीज करते हुए यहाँ पे दिखा है और इसके अच्छे परिणाम भी देखने को मिले हैं कि इनका अगर एक्सपेंस ईयर वाइज इंक्रीज किया है तो इनका जो इनकम है उसमें भी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। तो चलिए देखते हैं कि ये कंपनी टोटल नेट प्रॉफिट कितना प्रेजेंट किया है। फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल नेट प्रॉफिट पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो 432 करोड़ 30 लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इन्होंने जो अपना टोटल नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था वो चार सौ अड़सठ करोड़ चौहत्तर लाख का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इस कंपनी ने जो अपना टोटल नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था वो एक सौ चौरानवे करोड़ चौवन लाख का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेयर करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनका नेट प्रॉफिट यहाँ पे गिरते हुए आपको दिखेगी, लेकिन वहीं पे अगर आप ईयर वाइज कंपेरिजन करेंगे तो इनका जो नेट प्रॉफिट है उसमें उछाल देखने को मिला है। इसके परिणाम आपको इसके ईपीएस पे भी देखने को मिले हैं और इसका जो ईपीएस है वो भी क्वार्टर वाइज डिक्रीज किया है, जबकि अगर आप ईयर ऑन ईयर कंपेरिजन करेंगे तो इनका ईपीएस यहाँ पे बहुत अच्छा सुधरते हुए दिखा है। तो फ्रेंड्स, आपने अभी देखा कि इनका रिजल्ट क्वार्टर वाइज तो डिक्रीज अवश्य किया है, बट अगर ईयरली वाइज देखेंगे तो इनका जो रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतर देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।